नमस्कार दोस्तों, the GS platform YouTube channel में आपका स्वागत है। तो देखिए, आज है आपके लिए करंट अफेयर का वीडियो नंबर 45। तो इससे पहले 44 वीडियोस बने हुए हैं, आप प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आप हमारे इस channel the GS platform YouTube channel को इस तरह से सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे कि आपको नई वीडियो मिलती रहे। तो पहला प्रश्न देखिए यहाँ पर करंट अफेयर 45 का है। यहाँ पर 15 जनवरी तक की करंट अफेयर को शामिल किया गया है। तो देखिए पहला प्रश्न यहाँ पर है, सैयद अकबरुद्दीन कौन है? तो देखिए इसका आंसर है संयुक्त राष्ट्र के लिए भारत के स्थायी प्रतिनिधि हैं, ठीक है, यूएनओ के लिए भारत के स्थायी प्रतिनिधि हैं सैयद अकबरुद्दीन। और मैं आपको बता दूं ये इसलिए न्यूज़ में आए हैं क्योंकि इनके ट्विटर अकाउंट को पाकिस्तान के एक हैकर ने हैक कर लिया था, इसकी वजह से इनको ये चर्चा में आए हैं, ठीक है। तो दूसरा प्रश्न देखिए यहाँ पर, विश्व आर्थिक मंच की रिपोर्ट के अनुसार विश्व विनिर्माण सूचकांक में कौन सा देश प्रथम स्थान पर है? तो यानी कि विश्व विनिर्माण सूचकांक ये एक इंडेक्स है, इस रैंकिंग में जापान को प्रथम स्थान मिला हुआ है। और अगर हम भारत की बात करें तो भारत को उसमें तीसवां स्थान मिला है, ठीक है। तो ये दूसरा प्रश्न आपका कंप्लीट हुआ है। बढ़ते अपने तीसरे प्रश्न की ओर। तो देखिए तीसरा प्रश्न है, इजरायल के प्रधानमंत्री का क्या नाम है? तो आप जानते हैं कि इजरायल के प्रधानमंत्री हाल ही में भारत के दौरे पर हैं, वे यहाँ पर मेहमान बन के आए हुए हैं। तो उनका नाम आपको याद रखना होगा क्योंकि करंट अफेयर से रिलेटेड है क्वेश्चन, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो उनका नाम है बेंजामिन नेतन्याहू, ठीक है, ये इनका नाम है, तो आप इनको ध्यान रखेंगे। चौथा प्रश्न देखिए, कौन सा राज्य वर्ष 2017 में बिजनेस रिफॉर्म एक्शन प्लान में शीर्ष पर रहा? तो आप जानते हैं कि बिजनेस रिफॉर्म एक्शन प्लान का मतलब ये होता है कि व्यापार के मामलों में जो सुधार होते हैं, ठीक है, व्यापारिक सुधार होते हैं, उन प्लान में कौन सा राज्य शीर्ष पर आया? तो ये आपका है पश्चिम बंगाल, ठीक है। तो चौथा आपका प्रश्न कंप्लीट हुआ। पांचवा प्रश्न देखिए, भारतीय संस्कृति महोत्सव यानी कि राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव का सातवां संस्करण कहाँ आयोजित हो रहा है? तो देश की संस्कृति से संबंधित एक महोत्सव मनाया जाता है हर साल, तो सातवां महोत्सव कर्नाटक में आयोजित हो रहा है, ठीक है, ध्यान रखेंगे इसको। तो छठवां प्रश्न देखिए, हाल ही में सेना दिवस कब मनाया गया? तो 15 जनवरी को, यानी कि आज के ही दिन सेना दिवस मनाया गया है। तो ये सत्तरवां सेना दिवस है, ठीक। छठवां प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक दिवस के रूप में है। सातवां प्रश्न देखिए, भारत का पहला आईटी ट्रेंड यूनियन कहाँ बना? तो आईटी ट्रेंड यूनियन जो पहला है, जो भी चीज़ अगर पहली होगी तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकती है आने आगे आने वाली एग्जामिनेशन के लिए। तो भारत का जो पहला आईटी ट्रेंड यूनियन है वो पुणे में बना हुआ है, ठीक है। तो सातवां प्रश्न आपका कंप्लीट हुआ। आठवां प्रश्न देखिए, रिपीटेड है, यानी कि एक बार आया हुआ है। हाल ही में अमेरिका जापान संयुक्त सैन्याभ्यास शुरू हुआ, उसका क्या नाम है? तो उसका नाम है आयरन फिस्ट, ठीक है। अब भी मैं आपको ये बता दूं कि ये रिपीटेड क्यों है। देखिए यही क्वेश्चन वीडियो नंबर 43 में वीडियो नंबर 43 में नाइन नंबर का क्वेश्चन है, यानी नौवां प्रश्न है। तो अब दोबारा लिखने की क्यों आवश्यकता पड़ी? क्योंकि देखिए वहाँ पे एक लेटर रह गया था, आयरन एफ आई आर और रह गया था, ठीक है, आर बन गया था वहाँ पे, तो वहाँ पे आयरन फर्स्ट लिख गया था, तो आप उसको करेक्ट कर लेंगे, आयरन फिस्ट है, ठीक है, iron F I S T ये सही है। वहाँ पर क्या लिखा हुआ था, I F I R S T, तो देखिए जो आर है ये नहीं है, ठीक, ये वर्ड नहीं है, केवल एफ आई एस टी है, एफ आई एस टी, ठीक है। तो ये करेक्शन कर लेंगे आप, ठीक है। इस करेक्शन को करने के बाद आपके आठ क्वेश्चन आज के कंप्लीट हो गए हैं, ठीक है। ध्यान रखेंगे इसका, जो जापान अमेरिका संयुक्त सैन्य अभ्यास हुआ है उसका नाम क्या है, आयरन फिस्ट। तो टाइपिंग की प्रॉब्लम की वजह से वहाँ पे एक उसमें आर प्रेस हो गई थी, इसकी वजह से गलत हो गया था, तो अब आप सही कर लेंगे इसको आयरन फिस्ट। तो ये रहे आपके आठ क्वेश्चन आज की करंट अफेयर से रिलेटेड। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।